To Money Love and Life. आज हम लोग बात करेंगे सी एम एस इन्फो का आईपीओ लेके, जो हर कोई कह रहा है कि अप्लाई करना चाहिए, बहुत प्रॉफिटेबल होगा। लेकिन मेरा मानना है कि ये अप्लाई करने के पहले कुछ क्वालिफायर्स लेके डिस्कस करना ज़रूरी है कि ये कंपनी कैसा है, ये कंपनी का फ्यूचर क्या है, इसका फिनेंशियल्स क्या था पास्ट में। आइए हम लोग बात करते हैं और शुरू करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के साथ। ये कंपनी का जो आईपीओ आया है वो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को आ रहा है और ट्वेंटी थर्ड दिसंबर तक आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर आपको मिलता है वो आपको पता चलेगा ट्वेंटी एट दिसंबर को, अगर आपको नहीं मिलता है तो पैसा रिफंड हो जाएगा ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर तक। अगर आपका शेयर मिला है तो वो डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होते होते थर्टी दिसंबर और आईपीओ लिस्ट होगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर। ये कंपनी करता क्या है? ये कंपनी का काम है cash management system solutions provide करना। एज इन इतना सारा जो ए टी एम्स है वो ए टी एम में टाइम टू टाइम कैश रखा जाता है। वो कैश रखने के पहले उसका फोरकास्ट होता है कि कितना कैश का रिक्वायरमेंट होगा एक ए टी एम में, एक एरिया में। तो ये सारा प्लानिंग, ये सारा मैनेजमेंट करता है ये कंपनी। इसका चीफ इन्वेस्टर है Sion investment holding private limited. और <clears throat> ये कंपनी का जो प्राइस रखा गया है शेयर्स का, एक शेयर का प्राइस 205 से 216 में रखा जाएगा और एक लॉट होगा 69 शेयर्स का। तो अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो ये आईपीओ का आपको रखना होगा 69 इंटू टू हंड्रेड सिक्सटीन, इतना पैसा। तो इसमें रिटेल के लिए आ, रखा गया है 35 percent, N I I that is H N I मतलब high net worth investors individuals, उनके लिए रखा गया है 15 परसेंट और Q I B qualified institutions जो हैं उनके लिए 50 परसेंट। तो आप आते हो रिटेल कैटेगरी में, that is thirty five percent में आपका फाइट होगा। तो ये इशू हो रहा है जो आईपीओ, ये पर्पस क्या है, किस लिए लाया जा रहा है मार्केट में ये आईपीओ? इनका सोच ये है कि जो प्रमोटर्स है वो पहला चीज़ जो करना चाह रहा है कि ग्यारह हज़ार मिलियन हाँ जो शेयर्स अपना जो शेयर है वो छोड़ना चाह रहा है और ग्यारह हज़ार मिलियन रेज करना चाह रहा है। और दूसरा चीज़ यह है कि स्टॉक एक्सचेंज का बेनिफिट उठाना चाहता है कि ओपन टू मार्केट हो, कैश फ्लो एक स्टेडी हो, ये चीज़ के लिए ये अटेम्प्ट कर रहा है। कंपनी का अगर फिनेंशियल्स अगर आप देखते हो तो ये रहा आपके सामने एक ग्राफ। इसमें आपको ईयर ऑन ईयर क्या प्रॉफिट हो रहा है, क्या रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, ये दिखेगा। जैसे कि अगर आप देख सकते हो तो थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन है ना, उसमें nine sixty one million profit था आफ्टर टैक्स। वैसे ही one three four seven, one six eight five this year and last quarter eight forty four, which means there was consistently कुछ ना कुछ प्रॉफिट हो रहा था। ऐसा कोई भी ईयर नहीं गया in the last three years जहाँ पे ये लोग प्रॉफिट नहीं कर पाया। तो अगर ब्रीफली इसका रिव्यू टू थ्री लाइंस में बोला जाए तो इसका जो आईपीओ का प्राइसिंग है वो काफ़ी डिसेंट है। इसका अगर आप देखते हो तो कंसिस्टेंट ग्रोथ है। अगर आप देखते हो तो इसका लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म के लिए सोचा जा सकता है, ऐसा कहा जा रहा है। लेकिन इसके पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि सीएमएस जो कंपनी है, आप समझ पा रहे हो कि ये कैश लेके इसका बिजनेस है। ये कंपनी का फाउंडेशन ही ये है कि कितना बढ़िया से कैश को मैनेज किया जा सके। और आज की तारीख पे इंडिया बात कर रहा है डिजिटल इंडिया का, तो डिजिटल इंडिया जहाँ पे फ्यूचर है वहाँ पे कैश का रिक्वायरमेंट आगे जाके कम हो जाएगा, ये हर कोई अग्री करेगा। तो इसमें सीएमएस का चांसेस ऑफ ग्रोथ थोड़ा क्वेश्चनेबल हो जाता है। तो कमेंट में बताइए कि अगर आप सोचते हो कि हाँ still there is a way CMS will be bringing profits, तो वो आपका ओपिनियन हम लोग जानना चाहेंगे। With this we end this video and subscribe and support us. Thank you.